So hello guys, welcome to my YouTube channel Ritik technical support. इस वीडियो में हम आपको बताएंगे वीवो फ़ोन में अगर आपको एरर इन एप्लीकेशंस का ऑप्शन आता है, ठीक है, तो जो भी सोर्स में, जो भी एप्लीकेशन में आपको इस टाइप का एरर आता है, वीवो स्टोर में आता है या फिर गूगल प्ले स्टोर में आता है या फिर कोई पर्टिकुलर एप्लीकेशन में आपको इस टाइप का एरर आता है, तो कैसे आप यह प्रॉब्लम को ठीक करेंगे वो हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। ओके, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। सो देखिए, जो भी एप्लीकेशन में आपको इस टाइप का एरर आता है, फर्स्ट ऑफ ऑल तो आप उसका अपडेट चेक करिए कि अगर इसमें कोई अपडेट अवेलेबल होगा तो अपडेट करिए, या फिर वो एप्लीकेशन अप टू डेट है फिर भी आपको इस टाइप का एरर आता है तो सिंपल क्या करें, आप उस ऐप को लॉन्ग प्रेस करें, सिंपल ऐप इन्फो पे क्लिक करें, देन आपको स्टोरेज एंड कैचअप पे क्लिक करना होगा उसके, देन आप उसका डाटा क्लीन करें, ठीक है। आपको यह दो मेथड का यूज़ करना है, देन आपकी ये जो प्रॉब्लम है वो हंड्रेड परसेंट फिक्स हो जाएगी। Okay, so topic is cover, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.